हेलो, आज की इस video me मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको Bajaj Finserv के EMI credit card को apply करना है और ना ही उसको apply करना है और उसका आपको अप्रूवल कैसे मिलेगा। तो इस video को आप पूरा देखिए ताकि कोई भी स्टेप्स आपसे मिस ना हो पाए। तो मैंने सबसे पहले आपको एक डिस्क्रिप्शन पर एक लिंक एक लिंक दिया हुआ है। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज होगा। और यदि आप डिस्क्रिप्शन से लिंक से करेंगे तो आपके अप्रूवल के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको अपना कस्टमर नेम, फ़ोन नंबर और ईमेल देना होगा। तो मैं सारी डिटेल्स फिल करता हूँ। आपको यहाँ पर अपना फुल नेम और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जैसे ही आप यहाँ पर फिल कर देते हैं तो आपको यहाँ पर सेव एंड प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद ये सेव हो जाएगा। जैसे वो स्टेप्स मैंने बताए वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आपके अप्रूवल के लिए, तो आप डिस्क्रिप्शन पर दिए गए लिंक से ही करिए। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का एक पेज ओपन होगा जहां पर आपको लिखा हुआ होगा get your insta EMI card, convert all your purchase into easy EMI। तो ये एक EMI network card है जो कि Bajaj Finserv की तरफ से आता है। ये आपको थ्री स्टेप्स में मिलेगा। तो सबसे पहले अपन ये जान लेते हैं। सबसे पहले आपको गेट इंस्टेंट अप्रूवल मिलेगा, उसके बाद आपको अपनी कुछ डिटेल्स वेरीफाई करानी होगी और उसके बाद आपको अपने इस कार्ड को एक्टिवेट करना होगा। तो इसके यहाँ पर हमें फिर से अपना मोबाइल नंबर और अपने डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। तो चलिए मैं डिटेल्स भी फिल कर लेता हूँ। ये पूरी तरह से online process है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ इंटर करने के बाद अप्लाई now के बटन पर क्लिक कर देना है। लेकिन मैं आपको इसके कुछ और features बता देता हूँ अप्लाई now करने से पहले। ये हंड्रेड परसेंटेज डिजिटल प्रोसेस है और इसका अप्रूवल आपको केवल तीस सेकेंड में मिल जाता है। और यहाँ आपको दो लाख तक का फाइनेंस अवेलेबल होगा और इनके एक मिलियन से भी ज़्यादा प्रोडक्ट हैं ईजी EMI के लिए और तेईस सौ प्लस सिटीज़ में ये वर्क करते हैं ऑफलाइन और एक लाख से भी अधिक इनके partner store है। तो ये है इस कार्ड की कुछ खासियत। चलिए अब हम यहाँ पर अपना डिटेल्स तो हमने फिल ही कर दिया है। अप्लाई now के बटन पर क्लिक करते हैं और एक ओटीपी जनरेट होगा जो कि हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आएगा। तो वो ओटीपी हमें यहाँ पर फिल करना होगा। तो चलिए मैं अपना ओटीपी फिल कर देता हूँ। उसके बाद जैसे मैंने ओटीपी को फिल किया तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आपके सामने ही लाइव किया है। जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है उससे आप करेंगे तो आपके अप्रूवल के चांसेस बढ़ेंगे जैसा मैंने बोला। तो आप आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे एक लाख पच्चीस हज़ार की लिमिट मिली हुई है। यहाँ पर मेरा नाम आपको दिखेगा और एक कार्ड सिंस और कब तक दो हज़ार इकतीस तक वैलिड है, यानी कि मेरा कार्ड अप्रूव्ड हो चुका है। मैंने आपको बोला तीस सेकेंड में अप्रूव हो जाता है, जैसे वो लोग बोल रहे थे कि मुझे लिमिट एक लाख पच्चीस हज़ार मिली है, तो ज़रूरी नहीं आपको इतनी मिले, आपको इससे ज़्यादा भी मिल सकती है और इससे कम भी मिल सकती है। तो चलिए मैं इसको प्रोसीड करता हूँ।
और उसके बाद हमें अपनी कुछ केवाईसी डिटेल्स करनी होगी, तो अब हम वो करेंगे इस स्टेप्स में। ये देखिए हमारा एड्रेस यहाँ पर पैन कार्ड से और हमारे आधार कार्ड से ये फिल कर लेगा, लेकिन अभी फ़िलहाल ये हमारा एड्रेस है Bajaj Finserv पर। तो चलिए आप इसको एडिट भी कर सकते हैं यदि आपको कुछ एड्रेस गलत है। मेरा एड्रेस यही है, तो मैं इसको यहाँ पर प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देता हूँ और ये हमारी केवाईसी डिटेल फिर से वेरीफाई करा रहा है। देखिए मेरा card within three thirty second ये अप्रूव भी हो गया, मेरी केवाईसी भी हो गई। अब मुझे यहाँ पर केवल फाइव सिक्सटी सेवन का पेमेंट करना है। देखिए आप देख सकते हैं इस कार्ड का फीस है चार सौ इक्यासी रुपये और इस पर आपको छियासी रुपये का जीएसटी देने के बाद पाँच सौ सड़सठ रुपये पे आपको ये कार्ड मिलेगा। यहाँ पर फिर से इन्होंने बताया हुआ कि आप इसको partner store, Bajaj Finserv online store और ई कॉमर्स पार्टनर पर यूज कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पर पे नाउ के बटन पर क्लिक कर देता हूँ और ये पाँच सौ सड़सठ रुपये का पेमेंट कर देता हूँ। देखिए अब ये हमसे पूछ रहा है कि आपको पेमेंट किससे करना है, यूपीआई से, नेट बैंकिंग से, वॉलेट से, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से। तो चलिए मैं यहाँ पर अपने क्रेडिट कार्ड से ही पेमेंट करूँगा। तो अब मैं यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मुझे अपना क्रेडिट कार्ड का नंबर डालना होगा, एक्सपायरी और सीवीवी वगैरह। तो मैं ये सारी डिटेल फिल कर लेता हूँ, फिर उसके बाद आपको बताता हूँ प्रोसेस। तो देखिए यहाँ पर मैंने अपने क्रेडिट कार्ड की पेमेंट की डिटेल फिल कर दी है, जिससे मुझे पाँच सौ सड़सठ रुपये पेमेंट करना है। ये पेमेंट करने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूँ, ज़रूरी नहीं है कि ये पेमेंट आप क्रेडिट कार्ड से करें, या आप अपने डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं और फ़ोनपे, गूगल पे और किसी भी यूपीआई नेटवर्क से कर सकते हैं। मैंने फ़िलहाल इसको क्रेडिट कार्ड से किया है। यदि आप ऐसा सोचें कि इसका पेमेंट करने के लिए भी क्रेडिट कार्ड चाहिए होगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक कर देता हूँ और ये हमें सीसी एवेन्यू के पेमेंट गेटवे पर ले जा रहा है। तो अब मैं इसका पेमेंट करूँगा, यानी कि ओटीपी इंटर करूँगा फाइव सिक्सटी सेवन का। तो आपको यहाँ पर इस पेज को रिफ्रेश नहीं करना, अदरवाइज आपका पेमेंट ड्रॉप हो जाएगा और आप प्रॉब्लम में क्रिएट हो जाएगी, फिर वो रिफंड में काफ़ी टाइम लगता है। तो आपको इसको पेज को एज इट इज़ रहने देना है। देखिए हमारे यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है और यहाँ पर मुझे ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर और ट्रांजैक्शन स्टेटस मिल चुका है। तो आपको इस तरह का मिलेगा, आपको नोट कर लेना है या तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो मैं इसका फ़िलहाल स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। अब यहाँ पर लिखा हुआ है you are one step away from activation, instantly activate your card by registering your e mandate. यहाँ पर एक्टिवेट नाउ या व्यू कार्ड कर देते हैं। तो यदि कार्ड ही हमारा एक्टिवेट नहीं होगा तो कार्ड काम करेंगे क्या? तो इस कार्ड को यूज करने के लिए हमें एक्टिवेट करना होगा, वो भी ई मैंडेट। तो मैं आपको बता देता हूँ ई मैंडेट क्या है। ई मैंडेट यानी हमारी एक बैंक अकाउंट से लिंक हो जाएगा, क्योंकि इनका कोई खुद का बैंक अकाउंट है नहीं, तो ये पेमेंट डिडक्ट कैसे करेंगे? तो उसके लिए तो एक बैंक अमाउंट चाहिए, बैंक अकाउंट चाहिए होगा। तो वहाँ पर हमें ये बैंक एक ऐड करना होगा। तो चलिए मैं एक्टिवेट नाउ पर क्लिक कर देता हूँ।
और यहाँ पर मुझे अपना बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड एंटर करना होगा, तो मैं ये सारी डिटेल फिल कर देता हूँ। इस कार्ड को एक्टिवेट करने के लिए तो हमें यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट डालना होगा। ई मैंडेट के लिए तो मैं यहाँ पर अपना मैंने अपना बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड एंटर कर दिया है। उसके बाद मैं इसको सबमिट कर देता हूँ। और ये हमारा इस जो जो हमने बैंक अकाउंट डाला है इस पर हमें ये ई मैंडेट कराएगा। तो ये हमारी पर्सनल डिटेल्स दिखा रहा है जो कि बैंक पर है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर इसको मोड ऑफ रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर दो ऑप्शन है, या तो इसको ई मैंडेट कर सकते हैं आप इंटरनेट बैंकिंग से या डेबिट कार्ड से। तो फिलहाल मैं इंटरनेट बैंकिंग से करूँगा, तो यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग पर क्लिक कर देना है और उसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। और ये डिजिटल साइन होगा जो कि डीजीको की तरफ से होता है, यानी कि एक एग्रीमेंट हो रहा है, यानी ई मैंडेट हो रहा है हमारे और Bajaj Finserv के बीच। तो चलिए मैं इसको नेट बैंकिंग कर देता हूँ, उसके बाद सबमिट कर देता हूँ। ये एक पूरी तरह का डिजिटल प्रोसेस है। ऐसा पहले जब आपको चेक देना होता था पहले वैसा होता था, लेकिन अब कुछ इस तरह का होता है। तो देखिए ई मैं उसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर मुझे अपना मैंने नेट बैंकिंग सेलेक्ट किया था तो मुझे अपना नेट बैंकिंग का यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करना होगा, तो मैं वो फिल कर देता हूँ यहाँ पर जल्दी से। और आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना होगा और ये पूरी प्रोसेस हो जाएगी। देखिए हमारा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो गया है जो कि अप्रूवल हुआ है ई मैंडेट का, तो आप देख सकते हैं उसका मैंने भी स्क्रीनशॉट ले लिया है। और ये हमारे पर पूरा होगा तो हम इस विंडो को भी क्लोज कर देंगे, हालांकि वो ऑटोमेटिक क्लोज हो गया है। देखिए यहाँ पर वेलकम कस्टमर, ये हमारे एक एप्लीकेशन डिटेल्स आ गई है जो कि सक्सेसफुल हुई है। हमारा मैंडेट रजिस्ट्रेशन नंबर, हमारी डिटेल, हमारे बैंक की ये सारी चीज़ें हैं। और देखिए ये हमारा यहाँ पर कार्ड दिखा रहा है, तो your insta EMI card is successfully activated हो गई है। अब मैं यहाँ पर इसको कार्ड को देख भी सकता हूँ, तो मैं यहाँ पर व्यू कार्ड पर क्लिक कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए। ये हमें ऐप भी डाउनलोड करना होगा। देखिए मैंने बोला इसने ऐप डाउनलोड करने के लिए अपनी ऐप पर रिडायरेक्ट कर दिया, तो इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ मैं। तो दोस्तों ये था पूरा प्रोसेस, कैसे आपको इस कार्ड को अप्लाई करना है और इसको आपको अप्रूवल कैसे मिलता है और क्या-क्या स्टेप्स को आपको फॉलो करने होते होंगे। तो ये मेरा कार्ड सक्सेसफुली अप्रूव्ड हो गया है 1,25,000 की लिमिट के साथ। अब मुझे अपने यदि ई कार्ड को देखना है यानी कि उसको मैनेज करना है तो ये मुझे ऐप डाउनलोड करना होगा और इस ऐप को यूज़ कैसे करते हैं, EMI card को भी कैसे यूज़ कर सक-, करते हैं, इसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो इसके बाद अपलोड कर दूंगा, तो आप ये वीडियो भी देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.